नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar B.Ed प्रवेश परीक्षा में Jai Anand ने मारी बाजी। सावन के तीसरे दिन उमड़ा कांवड़ियों का सैलाब। शिक्षा मंत्री के आप्त सचिव के ऑफिस आने पर रोक। बीटेक कोर्स के लिए इंजीनियरिंग कॉलेजों में चौदह हजार तीन सौ उनसठ सीटें उपलब्ध। भारतीय टीम में इस खिलाड़ी के पहली बार चुने जाने पर सूर्य कुमार ने दी बधाई। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar B.Ed प्रवेश परीक्षा में Jai Anand ने मारी बाजी। Bihar में चार वर्षीय Integrated B.Ed में नामांकन लेने के लिए ली गई परीक्षा का result बीते दिन घोषित कर दिया गया है। ऐसे में जिन अभ्यर्थियों ने इस परीक्षा में भाग लिया था वह W W W dot Bihar C E T I N T B E D dash L N M U dot in पर जाकर अपने roll number और जन्मतिथि के माध्यम से अपना result देख सकते हैं। बता दें कि जारी किए गए result से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि इस परीक्षा में कुल बावन दशमलव तीन नौ प्रतिशत अभ्यर्थी सफल रहे। वहीं इस result में जो अभ्यर्थी प्रथम स्थान पर आए हैं वह Jai Anand है, जिन्होंने 120 अंक में से चौरानवे अंक प्राप्त किया है। वहीं दूसरे स्थान पर पटना के गर्दनी बाग की आस्था सिंह रही, जिन्होंने 120 अंकों में से अट्ठासी अंक मिले हैं। बता दें कि राज्य नोडल पदाधिकारी प्रोफेसर अरुण कुमार सिंह की द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस परीक्षा में जो भी अभ्यर्थी सफल हुए हैं उनकी काउंसलिंग प्रक्रिया 6 july यानी कि आज से शुरू हो चुकी है। Vande bharat एक्सप्रेस का कम होगा किराया। Bihar में Vande bharat एक्सप्रेस ट्रेन के परिचालन की शुरुआत हो गई है, लेकिन कई रूटों पर परिचालित ट्रेनों में सीटें नहीं भर रही, जो कि रेलवे के लिए चिंता का विषय बन गया है। ऐसे में अब रेलवे की ओर से योजना बनाई जा रही है कि जिन भी रूटों पर परिचालित ट्रेनों में सीटें नहीं भर पा रही, उन रूटों के किराए को कम कर दिया जाए। बता दें कि इस बारे में रेलवे अधिकारियों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार कम दूरी की कई Vande bharat ट्रेनों के किराए में कमी करने की प्रक्रिया चल रही है, जिसमें इंदौर, भोपाल, जबलपुर, नागपुर, बिलासपुर व कुछ और रूट शामिल है। मालूम हो कि रेलवे की ओर से ऐसा कदम इसलिए उठाया गया है ताकि यात्री को इन ट्रेनों को आकर्षित किया जा सके। नेपाल में बारिश के कारण कमला नदी के जलस्तर में हुई वृद्धि से Bihar में बाढ़ का खतरा। Bihar के मधुबनी में बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। दरअसल नेपाल और तराई इलाकों में हो रही बारिश को लेकर एक बार फिर से जयनगर में कमला नदी के जलस्तर में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। ऐसे में जिले के नदियों में जलस्तर की बढ़ोतरी हो रही है, जिससे वह नदियां उफान पर है। बता दें कमला बलान नदी झंझारपुर में खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। ऐसे में पूर्वी और पश्चिमी तटबंध के बीच बसे एक दर्जन से अधिक गाँव के लोग बाढ़ को लेकर चिंता में आ गए हैं। बता दें कि मधवापुर, बुलानसेर, नवटौली, भदुआर, इस्लामपुर और बेला समेत कई गांवों पर बाढ़ का खतरा बढ़ गया है। वहीं इस पर इंजीनियर के द्वारा कहा गया है कि बाढ़ को लेकर विभाग पूर्ण रूप से सक्रिय है और फिलहाल कोई खतरा नहीं है। Bihar में वज्रपात से पंद्रह लोगों की मौत, सीएम नीतीश ने जताया शोक। मंगलवार शाम से लेकर बीते दिन बुधवार शाम तक Bihar के विभिन्न जिलों में ठनके की चपेट में आने से पंद्रह लोगों की जान चली गई, जिसमें रोहतास से पांच, जहानाबाद में दो, गया में दो, बक्सर में एक, कटिहार में दो, कैमूर में एक, खगड़िया में एक और भागलपुर में एक व्यक्ति शामिल है। वहीं जिन भी लोगों की वज्रपात से मौत हुई है, उनकी मौत पर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा गहरा शोक व्यक्त किया गया है। उन्होंने कहा कि आपदा के इस घड़ी में वे प्रभावित परिवारों के साथ हैं। वज्रपात से मृत्यु बेहद दुखद है। मृतकों के आश्रितों को चार चार लाख रुपए अनुग्रह अनुदान दिया जाएगा। खराब मौसम में पूरी सतर्कता बरते। आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा जारी सुझावों का अनुपालन करें। खराब मौसम में घर में रहें, सुरक्षित रहें। सावन के तीसरे दिन उमड़ा कांवड़ियों का सैलाब। आज यानी कि 6 जुलाई को सावन महीने का तीसरा दिन है। ऐसे में सावन के तीसरे दिन सुल्तानगंज क्षेत्र बोलबम के जयकारे और कांवड़ियों के सैलाब से भरा है। बता दें कि आज तीसरे दिन उत्तरवाहिनी गंगा से कांवड़ में जल लगभग साठ हजार से अधिक कांवड़ियों द्वारा लिया गया है। वहीं सावन के पहले दिन और दूसरे दिन यह संख्या लगभग पचास हजार थी। मालूम हो कि कांवड़ियों के बीच देवघर को लेकर जबरदस्त उत्साह देखने को मिल रहा है और साथ ही नमामि गंगे घाट पर जिला प्रशासन की सुविधा से भी कांवड़ियों में काफी संतुष्टि देखी जा रही है। वहीं देश के कई राज्यों से कांवड़ियों के पहुंचने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। बता दें कि मलमास के कारण इस साल सावन दो महीने का है। ऐसे में इस साल हर साल से ज्यादा श्रद्धालुओं के पहुंचने की संभावना है। विदेशी शराब और कोडीन युक्त कफ सिरप के साथ दो तस्कर गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। बता दें कि ताजा मामला बिहार के पूर्णिया का है, जहां गुप्त सूचना के आधार पर बयासी थाना क्षेत्र के एन एच इकतीस पर वाहन चेकिंग के दौरान फोर व्हीलर पिकअप वैन पर से पुलिस के द्वारा एक हजार दो सौ पच्चीस लीटर विदेशी शराब, 20 ग्राम स्मैक और 160 बोतल और 100 एम एल कोडीन युक्त सिरप को जब्त किया गया। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा दो तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है। आपको जानकारी के लिए बता दें कि गिरफ्तार तस्कर के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार वह तस्करी बंगाल से पूर्णिया जा रहा था। गया में धूमधाम से मनाया गया Dalai Lama का जन्मदिन। आज यानी कि 6 जुलाई को बौद्ध धर्म के धर्मगुरु Dalai Lama का जन्मदिन है। बता दें कि आज वह अट्ठासी वर्ष के हो गए हैं। वहीं उनके जन्मदिन को लेकर बिहार के बोधगया के तिब्बती मंदिर में उनका जन्मदिन मनाया गया। लेकिन सबसे पहले बोधगया महाबोधि मंदिर में विशेष पूजा अर्चना की गई और Dalai Lama की दीर्घायु जीवन की कामना की गई। बता दें कि इस दौरान देश और विदेश के कई श्रद्धालु बोधगया में जुटे। मालूम हो कि आज उनके जन्मदिन के मौके पर जन्मदिन को मनाने को लेकर करीब पचास पौंड का केक काटा गया। वहीं सबके अलावा तिब्बती मंदिर को आकर्षक तरीके से सजाया भी गया। बता दें कि इस बारे में तिब्बती मोनेस्ट्री प्रभारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि विश्व के कई देशों के बौद्ध भिक्षु शामिल हुए। Dalai Lama जी की लंबी आयु को लेकर महाबोधि मंदिर में विशेष पूजा अर्चना की गई ताकि उनकी आयु लंबी हो। जैसा कि Dalai Lama जी हमेशा कहते हैं कि अभी हम बीस से पच्चीस सालों तक जिएंगे। उनकी शिक्षा को लेकर हम लोगों ने विशेष पूजा अर्चना की है ताकि मानवता के कल्याण हेतु उनका जीवन लंबा हो। बीटेक कोर्स के लिए इंजीनियरिंग कॉलेजों में चौदह हजार तीन सौ उनसठ सीटें उपलब्ध। विज्ञान, प्रौद्योगिकी और तकनीकी शिक्षा विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राज्य के इंजीनियरिंग कॉलेजों में बीटेक कोर्स के विभिन्न ब्रांच में कुल चौदह हजार तीन सौ उनसठ सीटें उपलब्ध है। बता दें कि इन चौदह हजार तीन सौ उनसठ सीटों में से एक तिहाई सीटें महिला अभ्यर्थियों के लिए आरक्षित है। मालूम हो कि विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार 2023 में सम्मिलित अभ्यर्थियों के लिए अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद के दिल्ली से मान्यता प्राप्त स्कूल राज्य के कुल अड़तीस इंजीनियरिंग कॉलेजों में इतनी सीटें उपलब्ध हैं। बता दें कि नामांकन की प्रक्रिया ऑनलाइन काउंसलिंग के माध्यम से की जाएगी। वहीं सबके अलावा सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेजों में ट्यूशन फीस लगभग शून्य है एवं राज्य सरकार द्वारा संचालित स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना की सुविधा भी उपलब्ध है। मलमास में पर्यटकों के लिए टूर पैकेज। 18 july से राजगीर में मलमास मेले की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में इस मेले में आने वाले पर्यटकों के लिए Bihar राज्य पर्यटन निगम के द्वारा राज्य भर के पर्यटक स्थलों पर घुमाने के लिए विभिन्न तरह के टूर पैकेज की शुरुआत की गई है, जिसकी बुकिंग की शुरुआत एडवांस में 10 july से होने वाली है। मालूम हो कि इस टूर पैकेज में Bihar की राजधानी समेत राज्य भर के कुल तीस पर्यटन स्थलों के पैकेज तैयार किए गए हैं, जिसमें तीन से तीस व्यक्ति के लिए टूर पैकेज प्रति एक हजार रुपए से शुरू है। इसमें पर्यटकों को खाना पीना, कॉफी, नाश्ता, रहने के लिए स्थान और साथ ही अगर पर्यटन स्थल पर घूमने के लिए टिकट शुल्क है तो वो भी इसमें शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर पर्यटक बोधगया, राजगीर, नालंदा जाना चाहते हैं तो उन्हें दो रात तीन दिन के लिए बीस हजार रुपए देने होंगे। वहीं नालंदा, पावापुरी, राजगीर दो रात तीन दिन के लिए पच्चीस हजार पाँच सौ रुपए, बेतिया, वाल्मीकि नगर, केसरिया, वैशाली दो रात व तीन दिन के लिए ग्यारह हजार पाँच सौ रुपए, सासाराम, कैमूर एक रात और दो दिन के लिए सात हजार रुपए, पावापुरी ककोलत एक दिन के लिए दो हजार रुपए, बराबर पहाड़ गया बोधगया एक रात दो दिन के लिए आठ हजार पाँच सौ रुपए, बोधगया राजगीर नालंदा पाँच रात छह दिन के लिए अड़तालीस हजार पाँच सौ रुपए, बांका मंदार पर्वत भागलपुर तीन रात चार दिन के लिए पच्चीस हजार पाँच सौ रुपए, औरंगाबाद सासाराम भभुआ रोहतास दो रात और तीन दिन के लिए दस हजार रुपए और वैशाली मोतिहारी बेतिया तीन रात और चार दिन के लिए सोलह हजार रुपए निर्धारित किए गए हैं। शिक्षा मंत्री के आप्त सचिव के ऑफिस आने पर रोक। इन दिनों Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर और विभाग के सचिव के के पाठक के बीच तनातनी का माहौल बढ़ते जा रहा है। बता दें कि इन सब के बीच अब शिक्षा विभाग की ओर से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें शिक्षा मंत्री के आप्त सचिव के ऑफिस पर आने पर रोक लगा दी गई है। दरअसल शिक्षा विभाग के निदेशक सह अपर सचिव सुबोध कुमार चौधरी के द्वारा शिक्षा मंत्री के आप्त सचिव डॉक्टर कृष्णानंद यादव को भेजे गए पत्र में यह स्पष्ट कर दिया गया है कि निर्देशानुसार पिछले एक सप्ताह में आपके द्वारा भांति भांति के पत्रों में भांति भांति के निर्देश विभाग और विभागीय पदाधिकारियों को भेजे गए हैं। इस संबंध में आपको आगाह किया गया था कि आप आप्त सचिव टूर पर हैं, इसलिए आपको नियमित सरकारी अधिकारियों से सीधे पत्राचार नहीं करना चाहिए, किंतु आपके लगातार जारी अनर्गल पत्रों और अविवेकपूर्ण बातों से यह पता चलता है कि आपको माननीय मंत्री के प्रकोष्ठ में अब कोई काम नहीं है और आप व्यर्थ के पत्र लिखकर विभाग के अधिकारियों के समय को नष्ट कर रहे हैं। उल्लेखनीय है कि आपकी सेवाएं लौटाने के लिए सक्षम प्राधिकार को विभाग पहले ही लिख चुका है। विभाग द्वारा यह भी निर्देशित किया गया है कि अब आप शिक्षा विभाग के कार्यालय में भौतिक रूप से प्रवेश नहीं कर सकते। इसके साथ ही इस पत्र में कई और बातें भी लिखी गई हैं।
आरजेडी सुप्रीमो Lalu yadav दिल्ली के लिए हुए रवाना। एक तरफ जहां बीते दिन Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री Lalu yadav की पार्टी राजद का स्थापना दिवस था, वहीं आज Lalu yadav दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार Lalu yadav के दिल्ली जाने का कारण उनका अपना रूटीन चेकअप है। वहीं दिल्ली के लिए रवाना होने से पहले Lalu yadav के द्वारा पटना एयरपोर्ट पर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा गया कि मेरे Bihar आने से बीजेपी को चिंता बढ़ चुकी है। नरेंद्र मोदी की विदाई की तैयारी करने के लिए हम बिल्कुल फिट हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि हम ना अपना ब्लड टेस्ट कराने में दिल्ली जा रहा हूं, क्योंकि यह जांच दिल्ली में ही होता है। यह जांच कराने के बाद लौट कर आऊंगा और फिर विपक्षी एकता की बैठक में सम्मिलित होने जाऊंगा। इस बार नरेंद्र मोदी का विदाई तय है। वो लोग कितनी भी तैयारी कर ले, इस बार उन लोगों की वापसी नहीं होनी है। वहीं लैंड फॉर जॉब केस में तेजस्वी पर चार्जशीट होने के सवाल पर कहा कि ऐसी कितनी चार्जशीट हुई है, हम लोग डरने वाले नहीं हैं। Lalu yadav से मिले शिक्षा मंत्री, आईएएस अधिकारी से हुए विवाद पर कहा ये। Bihar सरकार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर आज यानी कि 6 july की सुबह सुबह राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मिलने पहुंचे। वहीं इस दौरान मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि उन्हें जो मीडिया के माध्यम से दिख रहा है वह उससे ही वाकिफ हैं। उन्होंने कहा कि मैं उन्हीं चीजों को देख रहा हूं। इसके साथ ही पीत पत्र से मचे बवाल को लेकर उन्होंने सवाल का जवाब देते हुए कहा कि संविधान के अनुसार बता दें कि मंत्री बड़ा है या अपर मुख्य सचिव। वहीं उनके आप्त सचिव को कार्यालय में घुसने पर लगे प्रतिबंध को लेकर उन्होंने सवाल का जवाब देते हुए कहा कि मुझे इन्हीं चीजों को समझना है। इसके अलावा उन्होंने बीजेपी के द्वारा उठाए जा रहे सवालों का जवाब देते हुए कहा कि उनका तो काम ही है आरोप लगाना, सब लोग अपने काम में लगे हैं। वहीं के के पाठक से जुड़े सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि यह के के पाठक से पूछा जाए, लेकिन इन सब के अलावा उन्होंने यह नहीं बताया कि उनके और Lalu yadav के बीच क्या बातचीत हुई। शिक्षा मंत्री प्रधान सचिव के विवाद पर Sushil modi का बयान। इन दिनों Bihar में शिक्षा विभाग के मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर और प्रधान सचिव के के पाठक के बीच हो रहे विवाद को लेकर नीतीश सरकार पर हमला बोलते हुए Sushil modi द्वारा कहा गया कि मंत्री और प्रधान सचिव की डॉग फाइट में Bihar की शिक्षा व्यवस्था चौपट हुई है। उन्होंने बिना किसी का नाम लिए हुए कहा कि एक पर लालू प्रसाद और दूसरे पर नीतीश कुमार का वरद हस्त है और अब अगर हिम्मत है तो दोनों को हटाकर सीएम नीतीश कुमार शिक्षा को बचाएं। उन्होंने कहा कि राज्य के सभी विश्वविद्यालयों में सेशन लेट हो रहा है, हजारों सीटें खाली हैं, लेकिन सीएम नीतीश कुमार को इस बात की कोई परवाह नहीं है। इसके साथ ही शिक्षा मंत्री द्वारा रामचरितमानस को लेकर दिए गए टिप्पणी पर उन्होंने कहा कि मंत्री चंद्रशेखर कभी रामचरितमानस पर जातिवादी टिप्पणी करते हैं तो कभी हवाई अड्डे पर उनके सामान में कारतूस बरामद होती है और कभी मीडिया में प्रचार पाने के लिए वे कुलाधिपति के समक्ष राजनीतिक भाषण करने लगते हैं। ऐसे शिक्षा मंत्री छात्रों को क्या संदेश देंगे? लेफ्ट पार्टियों के नेताओं ने सीएम नीतीश से की ये मांग। Bihar में इन दिनों शिक्षक नियुक्ति नियमावली में हुए बदलाव को लेकर शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा लगातार Bihar सरकार के खिलाफ विरोध किया जा रहा है। इसी कड़ी में अब लेफ्ट पार्टियों के नेताओं के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से इस नियमावली को लेकर एक मांग कर दी गई है। दरअसल उन्होंने कहा है कि वे शिक्षक नियमावली का समर्थन नहीं करते हैं। नियोजित शिक्षकों को बिना किसी परीक्षा के राज्यकर्मी का दर्जा मिलना चाहिए। बता दें कि तीनों वाम दल सीपीआई, सीपीएम और सीपीआई माले के द्वारा कहा गया कि दो हज़ार बीस में विधानसभा चुनाव से पहले महागठबंधन का संकल्प पत्र जारी किया गया था, जिसमें सभी शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने का वादा किया गया था। उस समय नीतीश कुमार गठबंधन का हिस्सा नहीं थे, लेकिन अब वे हैं। ऐसे में उन्हें संकल्प पत्र में किए गए वादों का सम्मान करना चाहिए। भारतीय टीम में इस खिलाड़ी के पहली बार चुने जाने पर सूर्य कुमार ने दी बधाई। बीते दिन बीसीसीआई के द्वारा वेस्टइंडीज दौरे पर पांच टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचों की सीरीज के लिए भारतीय टीम की घोषणा की गई। मुंबई इंडियंस के युवा बल्लेबाज तिलक वर्मा को पहली बार भारतीय टीम में जगह मिली है। वहीं तिलक वर्मा के चुने जाने पर सूर्य कुमार यादव के द्वारा उन्हें शुभकामनाएं दी गई। सूर्य कुमार यादव के द्वारा ट्वीट करते हुए कहा गया कि तिलक वर्मा पहली बार टी ट्वेंटी टीम में चुने जाने की शुभकामनाएं, आपके लिए काफी खुश और उत्साहित हूं। बता दें कि आईपीएल 2023 में सूर्य कुमार यादव और तिलक वर्मा दोनों ने अपने प्रदर्शन से काफी प्रभावित किया था। बाएं हाथ के बल्लेबाज तिलक वर्मा ने 11 मैचों में बयालीस दशमलव आठ सात की औसत से तीन सौ तिरालीस रन बनाए थे। यह ध्यान देने वाली बात है कि तिलक वर्मा चोट के कारण कुछ मैचों में बाहर बैठे थे। उन्होंने प्लेऑफ में वापसी करके एलिमिनेटर और क्वालिफायर दो में क्रमशः छब्बीस व तिरालीस रन की पारी खेली। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मृत्युंजय कुमार, दीपक, कुश कुमार यादव, सदुल्ला पलवी, अनवर करीम खान, राजकिशोर महतो, कन्हैया कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, रंजीत मिश्रा, अर्जुन राम, नौशद अंसारी, मुटुर रंगीला, रीता राजवंशी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप कभी श्रावणी मेले के दौरान बाबा वैद्यनाथ का दर्शन करने गए हैं या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।